नमस्कार प्यारे प्यारे बच्चों, मैं निपुण मित्तल आप लोगों का स्वागत करता हूं आपकी इस वाली क्लास में जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं most important topics NEET exam के लिए। और आज जो बड़ा टॉपिक हम लोगों ने चूज किया है उस टॉपिक का नाम है motion in a plane. तो motion in a plane में क्या क्या अब हमें पढ़ के जाना चाहिए ये हम लोग आज देखने वाले हैं। तो ऐसा नहीं कि सब कुछ अब बैठ के किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं, एंड की चीज़ें हैं। अब एंड में क्या क्या देख जाएं, अपने नोट्स के अंदर से क्या क्या चीज़ें पढ़ जाएं, देख जाएं, मार्क कर लें, उन चीज़ों को आज हम लोग नोट डाउन करने वाले हैं। तो क्या है बेटा motion in a plane में आपके लिए इंपॉर्टेंट, आइए इसके बारे में चर्चा कर लें। तो motion in a plane जो है इसके अंदर बेसिकली हम लोग टू डी मोशन के बारे में बात करते हैं। अब ये जो टू डी मोशन है आपका, इसका पार्ट कौन कौन हो गया, ऐसा मोशन जो दोनों एक्सिस के अंदर हो रहा है। तो बेसिकली हम लोग यहां चले जाते हैं आपके प्रोजेक्टाइल मोशन के पास में, ठीक है, ये चले गए हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन के पास। प्रोजेक्टाइल मोशन के साथ साथ हम लोगों को इसके अंदर देखना होता है सर्कुलर मोशन। सर्कुलर मोशन का जो काइनेमेटिक्स वाला पार्ट है, फोर्सेस वाला पार्ट हम लोग लॉज ऑफ मोशन वाले पोर्शन में देखते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है रिलेटिव मोशन, जिसके अंदर आपका जो पार्ट इंक्लूडेड है रिलेटिव मोशन के पार्ट में, that part is river boat problems, और रिवर बोट प्रॉब्लम्स के साथ में आपका जो रेन मैन प्रॉब्लम्स होती हैं वो वाली प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो अगर हम लोग इन वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको बहुत ज़्यादा समस्या जो है वो आने वाली है। तो let me tell you how, आओ चलो। तो सबसे पहले इसमें जो पार्ट मैं आपको बताने वाला हूँ उस वाले पार्ट का नाम है प्रोजेक्टाइल मोशन। तो let's talk about projectile motion. अब देखो प्रोजेक्टाइल मोशन रियल में तो बहुत बड़ा है, पता नहीं क्या क्या नहीं पढ़ लो और पता नहीं क्या क्या नहीं पढ़ा दो, स्टाइल मारने को ये कर लो वो कर लो, पर ठीक है ना, अभी क्या जरूरत है स्टाइल मारने की। अब देखो तुम अब उस मुकाम पे खड़े हो, तुम अब उस स्थिति में खड़े हो जहां स्टाइल नहीं मारनी है, वो पढ़ना है जो आता है, कुछ फालतू नहीं, इतना कर लो जितना बताया जा रहा है तो तुम्हें बहुत सारा फायदा मिल जाएगा। तो इसीलिए आओ देखते हैं किस तरह से प्रोजेक्टाइल मोशन के अंदर हम लोग जब पढ़ते हैं तो इसमें हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल वाला पार्ट, ठीक है। Ground to ground, ground to ground projectile के अंदर एक सिंपल सा डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दे रहा हूं मैं आप लोगों को, जिससे आपका हल्का सा एक रिवीजन भी हो जाए। वेलोसिटी u angle theta, ये वाला कंपोनेंट u cos theta, ये वाला कंपोनेंट u sin theta, ये आपकी होती थी एच मैक्स, ठीक है, और x direction का डिस्प्लेसमेंट होता था आपका रेंज, है ना। इसमें हम लोग ऐसा बोलते थे कि हमारी ux जो है वो तो है u cos theta, uy जो है वो है हमारी u sin theta, थीटा के हिसाब से, समझ गए? थीटा किसी और जगह से ले लिया, वर्टिकल से ले लिया, तो ये values will change, correct. A x जो है उसकी वैल्यू है जीरो और ए वाई जो है उसकी वैल्यू है माइनस जी। हमने नीचे की डायरेक्शन को नेगेटिव मान रखा है, उसके हिसाब से हम लोग हर पॉइंट के ऊपर जी जो है वो कहाँ लगाते रहते हैं, नीचे। और यही वो कारण था जिस कारण आपकी जो पाथ है वो एक पैराबोलिक पाथ थी, ठीक है। तो इसमें जो हम लोग सबसे पहले निकालते थे वो था टाइम ऑफ फ्लाइट, याद आ रहा है? हाँ sir, two u sine theta by g. इसके अलावा एच मैक्स बोलो, वाई डायरेक्शन की velocity u square by two g, यानी u square sine square theta by two g. इसके अलावा सर रेंज, यस रेंज की वैल्यू बोलो u square sine two theta by g, या फिर इसी को लिखने का दूसरा तरीका twice of u x into u y by g. कुछ याद आ रहा है? हाँ सर, कुछ कुछ तो आ रहा है, क्योंकि कुछ पढ़ा नहीं था तो अब धीरे धीरे कुछ कुछ बातें याद आ रही हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर हम लोग वेलोसिटी लिखते थे किसी किसी पॉइंट के ऊपर, याद करो। मान लो इस वाले पॉइंट पे आपको कोई वेलोसिटी वेक्टर लिखने को बोल दे, this is the velocity vector, इसके दो कंपोनेंट्स, एक कंपोनेंट इधर एक कंपोनेंट इधर। एक्स में तो वेलोसिटी क्या है भाई, कांस्टेंट है, तो we x की वैल्यू तो हमेशा you cos theta हो जाया करती थी, और वहीं वी वाई की वैल्यू अगर वेलोसिटी किसी टाइम टी पर लिखनी है तो हो जाया करती थी u sine theta minus g t. X में वेलोसिटी कांस्टेंट और वाई के अंदर वेरिएबल, देखो ठीक है। इनके लिए tan अल्फा भी लिखवाया जाता था, तो tan अल्फा हो जाता था v y upon v x. Alpha हम लोग ये वाला एंगल मान के चल रहे हैं जो आप लोग यहाँ देख सकते हैं। तो हम लोग सिंपली बहुत सारी चीज़ों को बता सकते हैं, कर सकते हैं कि भाई किस तरह से उनकी अप्रोच की जाए और किस तरह से उनमें आगे बढ़ा जाए, ठीक है। इसको हम लोग बोलते थे velocity vector and the angle which it makes with the horizontal, है ना। तरह तरह के सवाल हम लोग जब क्लास में होते हैं तो करते हैं। एक बहुत ही प्यारा सा कंसेप्ट जिसपे बहुत सारे सवाल आपसे पूछे जाते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। इसके अलावा इसी प्रोजेक्टाइल मोशन में आपसे पूछी जाती थी एक और बहुत ही प्यारी चीज जिसे बोलते हैं इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। कुछ याद आ रहा है? हाँ सर, ये जो ईओटी होती है जीओटी की तरह, इस इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी के लिए हम लोगों ने वैल्यू क्या लिखी थी, कुछ याद नहीं आ रहा, आएगा। Y equals to x tan theta minus half g x square upon u square cos square theta, ठीक है। X और y कोऑर्डिनेट्स जहां पर दिए हुए होते थे वहां पर इसको लगाने की इच्छाएं जागती थी, ठीक है। हाँ, इसके अलावा इसी का alternative form y equals to x tan theta common ले लिया, अंदर में आ गया one minus x by r, r stands for range, ठीक है ना। दोनों ही आपकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। ये तो ग्राउंड टू ग्राउंड वाला केस था सर, तो इसके अलावा और कौन सा केस हमें पढ़ना होता है? देखो इंक्लाइन वाले केसेस आप लोगों से नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है, तो they are not that important जो अभी आप लोगों को देखने चाहिए। पर हाँ, ऊपर से जो हम लोग हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन कर देते हैं किसी टावर पे जाके या टेबल पे जाके, है ना, ये वाला, ये आप लोगों के केस बिल्कुल पॉसिबल है और पूछा भी जाता है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि यही वो इंपॉर्टेंस भी रखता है जो प्लेन से हम लोग बॉम्ब गिराते हैं, वो भी बेटा यही होता है हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन। तो वो जो सेम सवाल जब रिपीट होता है ना तो अपने को पता लगता है कि हाँ दिस पार्ट बिकम्स इंपॉर्टेंट। तो अगर ये मान लो तुम्हारे पास में एक टावर है और इस टावर पे खड़े होके आप लोगों ने कुछ इस तरह से यू वेलोसिटी के साथ में किसी चीज़ को प्रोजेक्ट कर दिया तो वो ऐसे जाके गिरता था। ये हमारे पास में रेंज हुआ करती थी, ये हमारे टावर की हाइट हुआ करती थी, हम इसी पॉइंट को ओरिजिन मान के सारी इक्वेशंस जो हैं वो लिखा करते थे, वेलोसिटी वेक्टर लिखा करते थे और पता नहीं क्या क्या लिखा करते थे, ठीक है। तो इसके अंदर अगर टाइम ऑफ फ्लाइट लिखते थे तो आता था under root two H by G, क्योंकि इसमें इनिशियली वाई डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है, सिर्फ you x he exist करती है। रेंज की वैल्यू जो है वो you times of T यानी कि under root two H by G, ये हमारी रेंज आ गई। इसके अलावा पूछ सकते हैं इसमें कि किसी पॉइंट पर वेलोसिटी वेक्टर जो है वो क्या होगा। तो अगर this is the velocity vector then these are the components. ये एंगल मान लो अल्फा है, ये आपका we x है, ये आपका वी वाई है। We x हमेशा कांस्टेंट मतलब कि यू के बराबर, और वहीं वी वाई जो है वो चेंज होगा। Initially zero, V Y is zero initially, मतलब यू वाई इज जीरो, तो आंसर आएगा हमेशा माइनस जी टी। तो V Y is going to remain negative. देख लो नीचे की तरफ है तो हमेशा नेगेटिव ही आएगी। कैसी वैल्यू आएगी? नेगेटिव वैल्यू आएगी जो हमें दिख रहा है। तो बहुत ही इजीली हम लोग इन सब चीज़ों को डिराइव कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसा कि आप लोगों के सामने है, ठीक है, करेक्ट। ये सब चीज़ें यहाँ पर पूछी जा सकती हैं। फाइनल वेलोसिटी पूछ लो, टाइम निकल गया, फाइनल वेलोसिटी निकाल लो, कौन सी बड़ी बात हो गई। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपसे प्रोजेक्टाइल में पूछ लेते हैं जो आपको अभी अभी बता दिया गया है। अच्छा, प्रोजेक्टाइल मोशन के बाद में अगर हम लोग बात करें तो इसमें जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया वो कौन सा आ गया आपका, सर्कुलर मोशन वाला, ठीक है। तो let's talk about the circular motion part, जिसकी काइनेमेटिक्स आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो सर्कुलर मोशन की काइनेमेटिक्स, तो when we talk about circular motion kinematics तो ये वैसा ही है जैसा आप लोग बचपन से पढ़ते आए हैं नॉर्मल वाली काइनेमेटिक्स में। तो इसके अंदर हम लोग तीन चीजें डिफाइन करते थे, अगर आपको याद आ रहा हो। हम लोग डिफाइन करते थे थीटा, ओमेगा और अल्फा, ठीक है। Yes, time being the only constant stuff. तो यहाँ पर हमारे पास जब इक्वेशन ऑफ मोशन लिखा जाता था, इस बार सर्कुलर मोशन लिखा जाएगा, तो इक्वेशंस ऑफ सर्कुलर मोशन में आ जाएगा omega final is omega initial plus alpha t, theta is equal to omega initial t plus half alpha t square, और omega final square minus omega initial square is equal to two alpha theta, ठीक है। बहुत ही बढ़िया से ये वाली तीन इक्वेशंस, इनकी वैलिडिटी कब, जब अल्फा कैसा हो, कांस्टेंट हो।
है ना। इसी में अगर वेरिएबल हो जाए अल्फा की value, in that case we will use, जल्दी से बताओ क्या, अल्फा अगर कांस्टेंट ना रहे इन दैट केस, जल्दी बोलो भाई, ओमेगा होता था आपका d theta by d t, ठीक है, अल्फा क्या होता है d omega by d t, या फिर d square theta upon d t square, या फिर omega d omega by d theta. वैसा ही जैसे हमने मोशन इन वन डी के अंदर पढ़ा था, कुछ वैसे ही रिलेशन यहाँ पर आपके अल्फा ओमेगा थीटा वाले भी आ जाते हैं। तो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन आपको बहुत काम आने वाला है सभी जगह, ठीक है। तो ये नॉर्मल काइनेमेटिक्स के बारे में जो चर्चा चल रही है वो है। फिर इसके अंदर बेटा जो एक्सेलरेशन आता है सर्कुलर मोशन में, एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन इन सर्कुलर मोशन जो है वो अब नॉर्मल एक्सेलरेशन की चर्चा चल रही है, पर ये अलग-अलग तरह से आप लोगों को चीजें जो है वो दिखाता है, है ना, नई इमेज बन जाती है क्योंकि बॉडी गोल गोल घूम रही है। So the velocity is changing at each and every point of time, her instant पर वेलोसिटी में चेंज आ रहा है डायरेक्शन में, चाहे उसका मैग्नीट्यूड सेम रख दो तुम स्पीड का, पर डायरेक्शन तो बदल रही है। तो स्पीड चाहे सेम रहे पर वेलोसिटी यहाँ कांस्टेंट नहीं होती। और इसीलिए जब हम लोग सर्कुलर मोशन पढ़ते हैं तो याद करिए हमारे पास में दो प्रकार के एक्सेलरेशन आते हैं। एक एक्सेलरेशन जो हमेशा सेंटर की तरफ लगता है, जिसे आप लोग एसी के नाम से भी जानते हैं। पार्टिकल कैसे भी घूम रहा हो, clockwise, anti clockwise, whatever be the direction of rotation of the particle, but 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 AC will always point towards the centre, ठीक है। एसी की पॉइंट हमेशा सेंटर होगी। इस एसी को हम लोग सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के नाम से जानते हैं। इसकी वैल्यू होती थी v square by r, correct, साथ साथ ओमेगा स्क्वायर आर, क्योंकि हम ये रिलेशन जानते हैं that v equals to omega r. Real में ओमेगा क्रॉस आर, पर हम मैग्नीट्यूड वाइज बात कर रहे हैं तो v equals to r omega लिखने से हमें कोई नहीं रोक सकता है। तो एक्सेलरेशन, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो है वो आपके सामने लिखा हुआ है, AC is v square by r या फिर ओमेगा स्क्वायर आर। इसके अलावा अगर आपकी जो बॉडी है उसकी स्पीड जो है वो कांस्टेंट नहीं है, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ स्पीड जो है वो भी इस बार चेंज हो रहा है, डायरेक्शन तो पहले ही चेंज हो रहा था। इन दैट केस हमारे पास में टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आता है जिसकी वैल्यू आर अल्फा होती है, या फिर अगर v आपके टाइम का फंक्शन है तो d v by d t होती है, सिंपल। तो ए सी हो गया, ए टी हो गया, दोनों वैल्यूज आ गए, ठीक है। तो A T is R alpha या फिर d v by d t, A C is v square by r या फिर ओमेगा स्क्वायर आर. ये वैल्यूज आप लोगों को याद होंगी तो आपको फायदा मिलेगा। ये मैं पहले ही लगा दूं, ये ए टी और ए सी यहाँ अप्लाई मत कर देना। तो कई बार इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है ए नेट की वैल्यू निकालो, तो ए नेट क्या हो जाता है, ये दोनों आपस में हमेशा परपेंडिकुलर होंगे। देख, या तो वेलोसिटी बढ़ेगी या फिर ये घटेगी, घटेगी तो एटी जो है वो पीछे चला जाएगा और बढ़ेगी तो एसी की डायरेक्शन में जाएगा। तो एसी एटी के बीच का एंगल हमेशा 90 डिग्री होगा, because the angle between AC and AT will always be 90 degree. तो ए नेट की वैल्यू हमेशा होगी AT square plus AC square, ठीक है। अंडर रूट के अंदर ये आपके पास में लिखा हुआ आपको मिल गया। तो इस तरह से बहुत से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। कई बार जैसे मान लो आपको एसी की डायरेक्शन अगर ये दे दी है, एटी की डायरेक्शन अगर ये दे दी है, आपको ए नेट निकालने को बोल दिया और ए नेट के बाद में कई बार अल्फा भी पूछ लेते हैं। तो हो सकता है कि अल्फा जो है वो आपको एटी अपॉन एसी वाला पूछा जाए, मतलब क्वेश्चन में बोल देते हैं कि एंगल बिटवीन ए नेट और एसी निकालो या ए नेट और एटी निकालो। तो ए नेट और एसी होगा तो एटी अपॉन एसी होगा, और अगर ए नेट और एटी होगा तो एसी अपॉन एटी होगा। तो ये चीज़ें तो देखो ऐसी आशा की जाती है कि पढ़ते पढ़ते आप लोग सीख जाते हैं, है ना, और नहीं भी सीखे तो मैंने दोबारा सिखा दिया, तो ऐसे टेंशन नहीं लेने का। तो हमारा काइनेमेटिक्स वाला पोर्शन हो गया जिसमें प्रोजेक्टाइल आ गया, उसके बाद में सर्कुलर वाला पोर्शन हो गया। अच्छा, सर्कुलर की काइनेमेटिक्स के बाद में जो आपके लिए इंपॉर्टेंट पार्ट आता है इस सेक्शन से, वो क्या आता है बेटा, रिलेटिव मोशन वाला। That part is of relative motion. अब रिलेटिव मोशन में यहाँ पर सिंपल इक्वेशन जो आप लोग पढ़ते आए हैं वन डी वाली, वो तो हमेशा वैलिड है ही सही, है ना भाई। वी ए बी जो हम लोग लिखते थे वो क्या लिखते थे, V A minus V B, simple. इसकी वैलिडिटी तो हमेशा है, ये तो हमेशा ही ट्रू है। तो जो वी ए बी की value V A minus V B लिखी है ये तो रहेगी ही सही, है ना, ये नहीं बदल जाती, ये हमेशा ट्रू है वेक्टोरियली। इसमें हम लोगों के लिए दो पार्ट्स हमें पढ़ने होते हैं, एक तो पढ़ना होता है रेनमैन प्रॉब्लम, ठीक है, और दूसरा पढ़ना होता है हम लोगों को रिवर बोट प्रॉब्लम्स। तो पहले रेनमैन प्रॉब्लम्स के बारे में जो है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। रेनमैन प्रॉब्लम्स के अंदर एक सिंपल सा फंडा दिया हुआ जाता है आपको, जिसके अंदर बारिश जो है वो हो रही होती है, मान लो ऊपर से बारिश हो रही है, ठीक है, और आदमी जो है वो आपका अगर छाता पकड़ के जा रहा है कहीं घूमने के लिए, तो आपको इन्हें वेक्टोरियली जमा लेना है। कैसे जमा लेना है? You just have to arrange them vectorially. Once you arrange them vectorially सारी चीजें सॉल्व हो जाएंगी। तो ये वेलोसिटी ऑफ द मैन है, ये वेलोसिटी ऑफ द रेन है। आपको निकालना होता है velocity of the rain with respect to man, जिसकी वैल्यू आती है velocity of rain minus velocity of man. आदमी ने बारिश को देखा है, बारिश ने आदमी को नहीं देखा है, बारिश बरसती रहती है बिना देखे कहीं भी, तो आदमी देखता है बारिश को। तो velocity of rain with respect to man आपको निकालना होता है, जो आप लोग वेक्टोरियली जमा के इसको बता सकते हैं। तो देखो बेटा ये वी आर हो गई, ये आपकी क्या हो गई बेटा वी एम। आपको निकालना था V R minus V M, क्योंकि आपको V R minus V M निकालना था, तो आप ऐसे में क्या करते हैं माइनस वी एम ये डायरेक्शन ले लेते हैं, और फिर इनका जो रिजल्टेंट है वो बहुत ऑब्वियस है, यही आएगा। ये आपका क्या आ गया velocity of rain with respect to man. तो इट इज वेरी ऑब्वियस कि अगर भागते हुए आदमी को बारिश ऐसी आती हुई दिख रही है तो छाता जो है वो भी इधर ही खुलने वाला है। तो this is the direction of opening of the छाता।
तो ऑपोजिट टू वीआरएम आपका जो छाता है वो खुलेगा। ये बात यहाँ पर आपको रेनमैन प्रॉब्लम्स में याद रखनी होती है। दूसरी टाइप की प्रॉब्लम्स जो आपकी होती हैं वो होती हैं आपकी रिवर बोट प्रॉब्लम्स, ठीक है। रिवर बोट प्रॉब्लम्स के अंदर क्या कहानी चलती है भाई, ये हम लोगों को ऐसा बोल देते हैं कि रिवर बोट प्रॉब्लम्स में आप लोग क्या करो, एक नदी ले लो और उसको पार करो। नदी लेके जब आपको पार करने की बातें की जाती हैं तो हम लोगों को एक वेलोसिटी ऑफ इंजन दे दी जाती है, जिसे हम लोग वीबीआर के नाम से जानते हैं, velocity of boat with respect to river, ठीक है। एक नदी आपको बहती हुई दे दी जाती है which is the velocity of river, और हमें इस बार नदिया के पार जाना होता है, ये एंगल अगर थीटा दे दिया तो ये कंडीशन हो गई हमारे पास में V B R cos theta वाली। यहाँ हमारे पास में आ जाता है बच्चों V B R sine theta, ठीक है। ये विड्थ ऑफ द रिवर हमें डी दे दी जाती है और हम चाहते हैं कि सामने वाले पॉइंट पे पहुंचे, जो हम नहीं पहुंच पाते because river is also flowing, under certain conditions पहुंच जाते हैं, और ये हमें ड्रिफ्ट के बराबर दे दी जाती है D. So D is the drift. तो basically you move like this in reality which is the VB, क्योंकि वीबीआर का मतलब क्या होता है, वीबीआर का मतलब होता है वीबी माइनस वीआर। बोट की velocity in still water, boat की वेलोसिटी इन स्टिल वाटर या बोट का इंजन, या आपको क्या बोल दिया जाता है velocity of boat with respect to river, सबका मतलब एक है, ठीक है। तो वीबी माइनस वीआर, तो यहां से वीबी की वैल्यू क्या आ जाएगी बताइए, VB will come out to be VBR plus VR. और इन्हीं सब फंडों को यूज करते हुए हम लोग सारे के सारे क्वेश्चंस जो है उनको यूज कर सकते हैं। जब आपको टाइम निकालना है तो आप इसी वीबी का ये वाला कंपोनेंट ले लेते हैं which is obviously VBR cos theta. तो जब आप टाइम निकालने के लिए जाते हैं तो आंसर आ जाता है D upon VBR cos theta. जब आप लोग ड्रिफ्ट निकालने के लिए जाते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है ड्रिफ्ट के लिए, वेलोसिटी क्या हो जाएगी, इधर वी आर इधर V B R sine theta, तो V R minus V B R sine theta and this value multiplied by the time taken, जिसकी वैल्यू क्या है D upon V B R cos theta. देखो कितना आसान है। तो ऐसे हम लोग बहुत सारी चीज़ें कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना। ड्रिफ्ट के लिए अगर हमसे बात की जाती है कि भाई मैं तो सामने वाले पॉइंट पे पहुंचना चाहता हूं, तो दो केसेस हैं जिसमें एक बार वी आर आपकी वी बी आर से बड़ी है, एक बार वी बी आर आपकी वी आर से बड़ी है। उन दोनों ही केस के अंदर हम लोग साइन थीटा की वैल्यू को याद करते हैं कैसे, छोटा वाला अपॉन बड़ा वाला से। बहुत काम का फॉर्मूला, डायरेक्ट क्वेश्चन NEET में भी आ चुका, जेई में भी आ चुका, सब जगह आ चुका।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोग अभी देखकर चले जाते हैं तो बहुत फ़ायदा होने वाला है, मैं फिर बता रहा हूँ। तो उस फ़ायदे को उठा लो, उस फ़ायदे का लाभ ले लो जिससे आपको बहुत अच्छा लगे। और फाइनली इस सेशन को बहुत अच्छे से देख लें, छोटे छोटे सेशंस हैं तो ज़रूर से देख लेना, बिल्कुल भी मिस आउट मत करना, जिससे जल्दी जल्दी ये सारी चीज़ें आप लोग कवर कर लो। ऑलराइट, तो मिलते हैं आपसे फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye, see you, take care, sayonara and जय हिंद।